वेडिलिया ग्राउंड क्रीपर, घमरा या फिर बिल्कुल सब जिसको नाम को जानते हैं, वो है bhringraj. हर ऑयल प्रोडक्ट्स जो कि हम अपने बालों के फ़ायदे के लिए यूज़ करते हैं, उसमें bhringraj का इस्तेमाल होता है और बहुत सारी स्किन डिसीज़ में ये काम आता है। कुल मिला के ये एक मेडिसिनल प्लांट है, आयुर्वेदिक पौधा है और इसके बहुत सारे यूजेस हैं एंड बेनिफिट्स हैं। तो फिर इतने फ़ायदेमंद पौधे को घर में आप बहुत आसानी से लगा सकते हैं। एक छोटे से कंटेनर में ये लग जाता है और होता परमानेंट प्लांट है। बस ये क्या होता है कि जब गर्मियाँ होती हैं तो फ्लावरिंग करता है, Sardi में अपने डॉर्मेंसी में जाता है। तो आज की वीडियो में ना हम इसके एक केयर टिप्स शेयर करने वाले हैं और बोगनवेलिया को बचाने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. Third floor से मैं आ गई हूँ फोर्थ फ्लोर पर। यहाँ पर मैंने जहाँ पर पानी की टंकियाँ सबसे ऊंचाई पर रख दी जाती हैं ना, तो बस वहीं पर कुछ प्लांट्स लगा रखे हैं। आप देख सकते हैं जंगल जैसे हो रहे हैं और अभी बारिशें गुजरी हैं ना, तो उसमें पौधे बेतहाशा बढ़ते चले गए। तो मैंने भी वेट किया कि चलिए बढ़ रहे हैं, बढ़ जाने दीजिए और उसके बाद हम इसको ठीक कर लेंगे। उसी में से मैंने कुछ कटिंग्स भी लगा दी। तो इस पेंट बकेट के कंटेनर में देखिए एक अंजीर का प्लांट है, अंजीर फिग प्लांट है और ये वडेलिया है और इसमें मैंने बोगनवेलिया की कटिंग को लगाया हुआ था। मैंने इसमें दो कटिंग डाल दी थी। कलर्स मुझे नहीं याद है कि मैंने किस कलर की बोगनवेलिया की कटिंग इसमें डाल दी थी, लेकिन वो अच्छे से ग्रो हो गई। और वो भी क्यों ग्रो हो गई, क्योंकि ये तो मेडिसिनल प्लांट है ना, Wedelia bhringraj, और इसकी पत्तियाँ और ये इसके फूल सूरजमुखी के छोटे-छोटे फूल की तरह होता है, ये इसके बीज। तो बीज से तो कोई ग्रो करता नहीं है क्योंकि इसके हर नोड पर रूटिंग होती है। ये देखिए, और मैंने इसको बस एक कटिंग छोटी सी डाल दी थी इस कंटेनर में, उसी से ये जंगल जैसा हो गया, क्योंकि ग्राउंड क्रीपर है ना, जहाँ लगा देंगे तो वो उस जगह को कवर कर देगा। बहुत सनलाइट में ये चल जाता है, बहुत कम खाद में भी ये चल जाता है और बरसात को भी झेल जाता है। लेकिन इसमें फ्लावरिंग बहुत खूबसूरत होती है। इसके फूलों को भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं स्किन केयर के लिए। इसका जैसे कि पेस्ट बनाएंगे ना पत्तियों का, फूलों का, तो अगर स्किन डिसीज़ेज़ है, कोई चर्म रोग है, उसमें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्जिमा या महीन महीन दाने हो जाते हैं, कहीं कट्स आ जाते हैं, वुंड्स हो जाते हैं, घाव हो जाते हैं, उस पर इन पत्तियों को कुचल कर इसका लेप लगा सकते हैं।
और भी बहुत सारे यूजेस हैं। तो मैं मेडिसिनल प्लांट की शौकीन हूँ, तो मुझे अगर कहीं से मिल जाता है तो मैं अरेंज ज़रूर कर लेती हूँ, हाँ ख़र्चा नहीं करती। तो मैंने वाटरिंग तो कर दी थी, लेकिन फिर मुझे कुछ उलझन हुई इसके पौधों को देखकर कि इसकी वजह से जो मेन बोगनवेलिया है और यहाँ पर और भी बहुत सारे प्लांट्स हैं वो डिस्टर्ब हो रहे हैं। पानी में डालती हूँ तो ये सबका सब सोख लेता है और प्लांट्स को खाद भी देती हूँ तो हमें लग रहा है यही सबसे ज़्यादा ग्रो करता है, लेकिन इसमें बोगनवेलिया भी ग्रो कर रहा है। और दोनों ये फ्रिज की बास्केट को मैंने यूज़ करके इसमें लगाया हुआ था और लाल सा लगा हुआ है यहाँ पर। तो अंजीर का भी प्लांट है और खूब फ्रूटिंग होती है, उसमें प्यारे प्यारे मीठे मीठे से फल खाने को मिलते हैं। यहाँ पर एक क्यारी में गुड़हल भी लगा हुआ, तो इतना अच्छा माहौल मिलता है, फुल सनलाइट मिलती है और फुल बारिशों का पानी भी मिलता है और जब ठंडक होती है तो खूब कोहरा भी मिलता है। लेकिन प्लांट्स पता नहीं क्या रीज़न है कि यहाँ बहुत अच्छे से चलते हैं। शायद इसका मेन रीज़न ये है कि यहाँ पर फंगस नहीं लगती ज़्यादा धूप होने की वजह से। पेंट बकेट को तो मैंने खींच लिया था, पेंट बकेट को मैंने खींच लिया था और उसको मैं अभी केयर करूँगी। और बाकी आप यहाँ देखिए गुड़हल का प्लांट लगा है, तो यहाँ पर एक पिलर पर वो बना है प्लांटर, मैंने ख़ुद बनाया था इसको यहाँ पर, और उसमें लगाया हुआ है स्पाइडर लिली, उसी में कुछ कटिंग इसकी भी डाल रखी है वेडेलिया की, और ये खुद ही से सूख जाता है और उसके बाद जब इसको सूटेबल मौसम मिलता है बस अपने से फिर से ग्रो होने लगता है। मैं इसमें कुछ करती नहीं, ना मैं खाद दे पाती हूँ, ना वाटरिंग ही ठीक से रुक पाती है। तो बस इतना मजबूत हार्डी प्लांट है ये। और फिर बेनिफिट्स तो हैं ही, मानना पड़ेगा। अब इसकी मैं हाइट दिखाती हूँ, कितनी लंबी लंबी टहनियाँ हो जाती हैं। और इसको आप कटिंग से जगह जगह लगा दीजिए। और मैं इसको अभी तो कट कर रही हूँ, फिर किसी एक्स्ट्रा ग्रो बैग में देखूँगी तो डाल दूँगी। और छोटे छोटे प्लांटर में भी आप डाल सकते हैं, बड़े से बड़े जगह पर लगा दीजिए, ये सब जगह चलेगा। तो फिर मैं इसको कट करती हूँ फ्रेंड्स। और अंजीर का प्लांट है इसमें, उसको किसी और जगह लगाऊंगी और जो बोगनवेलिया निकल कर आएगा बस उसकी केयर मैं करूँगी, ताकि वो मुझे देखने को मिले कि उसमें कौन से कलर की मैंने कटिंग लगाई थी, लीव्स तो आ गई हैं उसमें। और अब इसको ग्रोथ के लिए जगह चाहिए, स्पेस चाहिए, फ्लावरिंग के लिए स्पेस चाहिए। तो कंटेनर तो ठीक है, पर काफ़ी सारी जड़ें भर चुकी हैं इसके अंदर। तो फिर हम इसमें एक बहुत अच्छी सी हेल्दी सी सॉइल बनाकर इसको देंगे। बोगनवेलिया को सेव करेंगे। और वेडिलिया के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया, तो फिर उसको भी मैं अभी दिखाऊंगी कि मैंने क्या किया है उसका।
तो फ्रेंड्स, इसमें जो जड़ें हैं उनको हम कटिंग करके और जब गुड़ाई करेंगे तो जड़ें ना कट जाएंगी और फिर हम गुड़ाई कर देंगे, इसी मिट्टी के नीचे खुरपी की हेल्प से दबा देंगे। तो गुड़ाई हो जाने की वजह से, रूट ट्रिम हो जाने की वजह से बोगनवेलिया की कटिंग डिस्टर्ब नहीं होगी और वो चलेगी। मैं उसके किनारे किनारे से करूँगी और जो मैं कटिंग लगा दी हूँ उसमें रूटिंग हो चुकी है, तभी तो पौधा इतना स्टेबल है, तो फिर वो उसको कुछ नुकसान नहीं होगा। लेकिन हाँ, मैं उसको रिपोर्ट नहीं करना चाह रही थी, तो इस वजह से मैंने अंजीर निकाल दिया बहुत सारे प्लांट से और वेडिलिया भी निकाल दिया। और फिर मैंने देखिए इसको ग्रो बैग में डाल दिया है वेडिलिया को, ऐसे ही भर दिया है, उसके नीचे थोड़ी सी मिट्टी है, जड़ें ना अपने आप वहाँ जाएंगी और ख़ुद से प्लांट ना सेव बना रहेगा। और फिर मैं बाद में अरेंज करके लगा दूँगी किसी ना किसी कंटेनर में, क्योंकि मैं उस प्लांट को भी ख़त्म नहीं करना चाहती। उस प्लांट को क्या, मैं किसी भी प्लांट को ख़त्म नहीं होने देती हूँ। उससे पहले कटिंग लगाती हूँ, सीड्स से लगाती हूँ और पौधे को बस मेरे गार्डन में जो कोई पौधा आ जाता है मैं उसे मरने देनी नहीं चाहती और बनाती रहती हूँ, बनाती रहती हूँ। तो इस कंटेनर को मैंने यहाँ रखा, बोगनवेलिया में मिट्टी भर दी, खाद भर दी मिलाकर, और अब ये अच्छे से ग्रो करेगा तो मुझे एक और अपडेट देने का मौका मिलेगा आपके साथ फ्रेंड्स कि मैंने बोगनवेलिया के कितने प्लांट्स तैयार किए हुए हैं। बहुत खुशी मिलती है। गार्डनिंग करना तो एक फ़न है ही, और साथ में प्लांट्स बनाना और मरते से बचा लेना, ये सब फ़न है। तो फिर अब मैंने बोगनवेलिया को भी सेव कर लिया और वेडेलिया को भी सेव कर लिया। तरीका मैंने आपके साथ शेयर कर लिया, लेकिन अब आपको क्या करना है, एक लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है, मन करे तो शेयर भी कर दीजिएगा, दूसरों का फ़ायदा हो जाएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।